जिस तरह 3D Animation में हमें मॉडिफायर्स मिलते हैं, उसी तरह 2D Animation में भी हमें बहुत सारे मॉडिफायर्स मिलते हैं, जिससे हम अलग अलग इफेक्ट्स जनरेट कर सकते हैं। इसके लिए हम सबसे पहले एक 2D object डालेंगे। यहाँ पे हम डिलीट प्रेस करेंगे और यहाँ पे शिफ्ट ए प्रेस करेंगे और ग्रीस पेंसिल में जाके मंकी ऐड करेंगे। हमने यहाँ पे मंकी ऐड कर दिया है। अभी हम इसमें अलग अलग टाइप के मॉडिफिकेशन इफेक्ट डालेंगे। सबसे पहले हम सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करके जाएँगे मॉडिफायर में। यहाँ पे जैसा हमारा ऑब्जेक्ट रहता है उसके मुताबिक हमें मॉडिफायर मिलता है। तो सबसे पहले हमारे पास बिल्ड का ऑप्शन है। इसमें हम सारे के सारे चेक कर सकते हैं, पर हम एक एक करके जितने हम यहाँ पे कर पाए उतने चेक करेंगे। सबसे पहले हम बिल्ट इफेक्ट देते, तो बिल्ट इफेक्ट देते ही पूरा अपना ऑब्जेक्ट ही गायब हो गया। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पे जो इसका स्टार्ट पॉइंट है वो हमें सेट करना पड़ेगा। जैसे ही हम यहाँ पे टाइमलाइन में क्लिक करेंगे वैसे हमें अपना ऑब्जेक्ट दिखेगा, पूरा का पूरा ड्रॉ हो रहा है। तो ये बिल्ट हो रहा है। यहाँ पे ये अपने आप टाइम फ्रेम सेट कर लेता है। देखिए पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट बन रहा है यहाँ पे। तो हमारा टाइमलाइन के मुताबिक ये पूरा का पूरा गायब हो रहा है और बन रहा है इस तरह से। तो ये है हमारी बिल्ट इफेक्ट। यहाँ से हम इसमें लेंथ वगैरह में चेंजेस कर सकते हैं। जैसे लेंथ में मैं यहाँ पे 40 डाल दूंगा तो ये ज्यादा स्पीड से होगा। फिर यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट फ्रेम में यहाँ, यहाँ पे हम स्टार्ट और एंड भी डाल सकते हैं। उसके बाद हमारा एक और मॉडिफायर देखते हैं, मल्टीपल स्ट्रोक्स। तो ये देखिए पूरा का पूरा ये मल्टीपल्स हो गया। तो इसमें हम ऑफसेट पहले सेट कर सकते हैं, इसको की फ्रेमिंग भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे ऑफसेट इतना है और हमने यहाँ पे की फ्रेम को यहाँ पे सेट करके यहाँ पे आई प्रेस कर दिया, तो यहाँ पे एक की फ्रेम सेट हो जाएगी। ओके, तो यहाँ पे हमने एक की फ्रेम सेट की। अभी 40 पे जाएंगे और ऑफसेट को बढ़ा देंगे और यहाँ पे फिर से एक आई प्रेस कर देंगे। तो ओके, तो यहाँ पे भी एक आई फ्रेम सेट कर दिया। अभी हम यहाँ पे Animation चेक करेंगे किस तरह से। ओके, तो इस तरह हम Animation बना सकते हैं। इसको वापस से कर देंगे, इसका डिस्टेंस भी कम ज़्यादा कर सकते हैं, इसको भी Animation कर सकते हैं और इसका डुप्लिसिटी मतलब अगर हमें बहुत सारे चाहिए तो वो भी कर सकते हैं हम।
उसके बाद एक और मॉडिफायर देखेंगे। सब डिवीज़न हम लोगों ने करके देखा था आर्मेचर। तो आर्मेचर इसमें हम आर्मेचर बोन भी डाल सकते हैं। वो कैसे शिफ्ट ए प्रेस करेंगे और यहाँ पे आर्मेचर पे जाके सिंगल बोन डालेंगे। हमने यहाँ पे सिंगल बोन डाल दिया, जी प्रेस करके उसको डाउन कर लेंगे। और यहाँ पे इसके इसको सिलेक्ट करके हम जाएँगे एडिट मोड में। एडिट मोड में जाके हम बोन को ऐड करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे बोन पे क्लिक करेंगे। अगर सिलेक्ट नहीं हो रहा है तो ऑब्जेक्ट मोड में जाके सबसे पहले बोन को सिलेक्ट कीजिए और उसके बाद एडिट मोड में जाएँगे। एडिट मोड में जाते ही बोन के ऊपर ऊपर वाले हिस्से को सिलेक्ट करेंगे और इसमें से ई प्रेस करेंगे तो यहाँ पे एक और निकलेगा। यहाँ पे एक ई प्रेस करके एक और निकालेंगे। ओके, अभी हम जाएँगे वापस से ऑब्जेक्ट मोड में। ऑब्जेक्ट मोड में जाके पहले मंकी को सिलेक्ट कर लेंगे, बाद में शिफ्ट करके बोन्स को सिलेक्ट कर लेंगे और कंट्रोल पी प्रेस करेंगे तो इसका पेरेंटिंग हो जाएगा विथ ऑटोमेटिक वेट्स। अभी हम यहाँ पे बोन्स को सिलेक्ट कर लेंगे और पोज मोड में जाके इसका Animation चेक करेंगे। तो Animation चेक करके करने के लिए यहाँ पे प्रेस करके इसको जी प्रेस करेंगे तो यहाँ पे यहाँ पे एस प्रेस करके इसको छोटा बड़ा करेंगे तो ये पूरा पूरा इफेक्ट यहाँ पे देगा। इसका कंप्लीटली वेट हम असाइन नहीं कर पाए हैं, इसलिए इसमें थोड़ा बहुत डिफरेंट आ रहा है। ओके, तो हमने यहाँ पे ये देख लिया। अभी वापस से ऑब्जेक्ट मोड में जाएँगे और बोन्स पे क्लिक करके उसे डिलीट कर देंगे, उसको डिलीट कर देंगे। अभी उसके बाद यहाँ पे वापस से मंकी को सिलेक्ट कर लेंगे और वापस मॉडिफायर में जाएँगे। आर्मेचर के बाद अपने पास और भी बहुत सारे नॉइस है। नॉइस में जैसे हम सिलेक्ट करेंगे नॉइस अपने आप यहाँ पे कम ज़्यादा हो रहा है। इस ऑलरेडी की फ्रेमिंग है, हमें अगर चेंजेस करना है तो हम यहाँ पे पोजीशन, स्ट्रेंथ वगैरह में चेंजेस कर सकते हैं। पोजीशन ये इस तरह से चेंज होती है, स्ट्रेंथ चेंज होती है, पूरा पूरा चेंजेस इसमें हो जाता है, थिकनेस भी चेंजेस होता है। अभी इसके बाद हम last modifier hue and saturation check करेंगे। इससे आप अपना कलर इफेक्ट चेंज कर सकते हैं, सेचुरेशन, वैल्यू, ये सारी के सारे इफेक्ट यहाँ पे इसके ऊपर जो लागू हो रहे हैं उसको हम चेंजेस कर सकते हैं। तो हमने ज़्यादातर सारे मॉडिफायर चेक कर लिए हैं। बाकी के मॉडिफायर आप अपने हिसाब से स्मूथनेस है, थिकनेस है, ऑफसेट है, सारे के सारे आप एक एक बार करके चेक कर सकते हैं। टिंट है, ओपेसिटी है, ओपेसिटी को आप कम ज़्यादा करना है, ये सारे के सारे मॉडिफायर बहुत ही यूजफुल है और हम लोग उसको की फ्रेमिंग भी कर सकते हैं, तो इससे अपना Animation भी बढ़िया बनेगा।